बीजेपी मुसलमानों को सर्वस्व कुछ न्यौछावर कर देगा। एक वोट बीजेपी को मूल्य नहीं करते हैं। बीजेपी को अपने अंदर सुधार लाना चाहिए और मुसलमानों को रेवड़ी बांटना बंद कर दो। जिन्होंने कहा था राम मंदिर बेकार है, उनको जिन्होंने वोट दिया वो शुद्ध रूप से बाबर के वंशज हैं, औरंगज़ेब के वंशज हैं, वो मुल्ले के वंशज हैं। इसके नाते मैंने ट्वीट किया कि कहीं भगवान राम के समय में ये लोग होते और कहीं भगवान राम इनको लेकर गए होते लंका, तो ये लोग सोने के चक्कर में, जैसे एक लाख के चक्कर में सपा को वोट कर दिया, जैसे खटाखट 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 दस हजार के चक्कर में सपा को वोट कर दिया, ऐसे सोना लेने के चक्कर में ये लोग भगवान राम को भी भुला देते। उत्तर प्रदेश में अधिकारी बेअंदाज है और कार्यकर्ता की सुनी नहीं जाती। डीएम घुसखोर, एसएसपी घुसखोर, तहसीलदार घुसखोर, एडीएम घुसखोर, बिना एक रुपया लिए एक काम इन हरामखोर नहीं करते।
नमस्कार, O News हिंदी देख रहे हैं आप। हमारे साथ इस वक्त हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास जी मौजूद है और इनसे जो कुछ भी इस वक्त चुनावी नतीजा आया है, अयोध्या को लेकर जो चर्चा देश में चल रही है, उन सब मसले पे हम इनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस वक्त जो है अयोध्या इतना सुर्खियों में क्यों है और अयोध्या ने ये जो नतीजा दिया है, आखिर ये नतीजा क्या कुछ बतलाते हैं। गुरुजी, O News हिंदी में बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत साधुवाद आपको, खूब खूब आशीर्वाद और पूरे देश को मंगल कामना कि इस बार भी सनातन सनातन संस्कृति, हिंदू हिंदुत्व को लेकर जो Modi जी आगे बढ़े थे, आज पुनः Modi जी 240 अपने दम पर और गठबंधन को मिलाकर दो सौ बानवे सीट मिला है उनको। तो जनादेश Modi जी के पक्ष में है, इसलिए क्योंकि Modi जी ने राम, राष्ट्र और दबे कुचले शोषित वंचित की आवाज़ बनकर उभरे थे और कार्य कर रहे थे, इसके नाते जनादेश उनके पक्ष में है। तो बधाई पूरे देश के लिए।
ठीक है, आप बधाई दे रहे हैं देश को क्योंकि जनादेश जो है वाकई एनडीए को मिला, दो सौ चौरानवे सीटों के साथ एनडीए की सरकार बन रही है। लेकिन जो कुछ सीटें इस बार कम गई, सबसे ज़्यादा खासकर चौंकाया है उत्तर प्रदेश ने, जब तकरीबन 36 सीटें आई है, जहां बीजेपी 70 प्लस का सपना देख रही थी और आश्वस्त थी कि आ जाएगा, तो ये जो सीटें एकदम से गिरी और उसमें भी सबसे ज़्यादा गुरुजी चर्चा अयोध्या सीट को लेकर है, फैजाबाद सीट, जहां से लल्लू सिंह जी की हार हो जाती है गुरुजी, तो इस हार को आप कैसे देखते हैं?
आ, पहले तो मैं साधुवाद व्यक्त करता हूँ। उत्तर प्रदेश में अपेक्षा बीजेपी को बहुत थी, इसलिए थी क्योंकि योगी जी की शासन सत्ता सरकार, गुंडे, माफिया, मवाली, इनकाउंटर, जेलों में जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश दंगा प्रदेश अखिलेश उद्दीन शासनकाल में हुआ करता था, आए दिन रोज दंगे होते थे, आए दिन रोज बवाल होते थे, लूट होता था, हत्या होता था, बलात्कार होता था, फिरौती होता था, गुंडे जेल से ही वसूली करते थे। लेकिन जब से योगी जी सरकार बनी, बुलडोजर गरजा है, तब से लाइन ऑर्डर मेंटेन। इसके अलावा Modi जी की जितनी योजना है, जितनी योजना है, चाहे वो फ्री राशन का हो, चाहे हर घर नल की योजना हो, चाहे हर घर इज्जत घर की बात हो, चाहे हर व्यक्ति को अनाज का मामला हो, चाहे हर व्यक्ति चिकित्सा के ऊपर पाँच लाख दस लाख रुपया देने की योजना हो, चाहे हर घर बिजली का तार दौड़ने का मामला हो, इस प्रकार से योगी जी ने हर जगह रोडों का जाल, कितना सुंदर रोड है, ये सारे काम योगी जी ने किया था। इसके नाते बीजेपी ने अपेक्षा किया था कि इस बार सत्तर प्लस हम रहेंगे, लेकिन निराशा हाथ आई थोड़ी सी, इसलिए क्योंकि उत्तर प्रदेश में अधिकारी बेअंदाज है और कार्यकर्ता की सुनी नहीं जाती है, कार्यकर्ता से संवाद नहीं और अधिकारी शुद्ध रूप से बेअंदाज, डीएम घुसखोर, एसएसपी घुसखोर, तहसीलदार घुसखोर, एडीएम घुसखोर, बिना एक रुपया लिए एक काम इन हरामखोर नहीं करते।
गुरुजी, आपने
सुनिए मेरी बात, मैं जनता के बीच में रहता हूं, हम पब्लिक से जुड़े हुए हैं, हम कोई राजनेता नहीं, साधु हैं। साधु से हर व्यक्ति क्या पक्ष क्या विपक्ष आता है, मिलता है, चर्चा करता है। हम 16 राज्य चुनाव के दौरा में गए थे, हर जगह जाकर जो महसूस किए, उत्तर प्रदेश की स्थिति यह थी कि अधिकारी ही राजा था और इनके जो जनप्रतिनिधि थे जनता के बीच जाते नहीं थे। इसी का परिणाम स्वरूप है कि चुनाव हारने का कारण और बाकी कुछ नहीं। रही अयोध्या जी की बात, अयोध्या जी भगवान राम के साथ पहले भी थी, आज भी है, आगे भी रहेगी। अयोध्या से हमने 5000 वोटों से चुनाव जिता कर भेजा है। पास में विधानसभा है मिल्कीपुर, वहां से 5000 से हारे हैं। उसके और आगे बढ़िए बीकापुर है, वहां से 20 से बाईस हजार से हारे हैं। उससे और आगे जाइए सत्रह अठारह हजार से रुदौली से हारे हैं। उसके और आगे जाइए दरियाबाद, वहां से हारे हैं। अयोध्या से हमने चुनाव जिताकर बीजेपी को भेजा है। अयोध्या वासी इतने तोड़ फोड़, इतने डेवलपमेंट, स्वाभाविक है जब सड़कें बनेगी तो तोड़ फोड़ होगा, स्वाभाविक है जब पुल बनेगी तो तोड़ फोड़ होगा। तो इतने झंझावात झेलने के बावजूद भी अयोध्या वासियों ने दिल खोल कर बीजेपी का साथ दिया और अयोध्या से जिता कर भेजा है। आसपास की सीटें, अयोध्या की सीटें हारने का सिर्फ एक ही रीजन है, बीजेपी के कार्यकर्ता घर से बाहर नहीं निकले, क्योंकि बीजेपी के जनप्रतिनिधि ने बीजेपी को कार्यकर्ता को पूछा नहीं। दूसरी बात, अधिकारी वे अंदाज था, अधिकारी नहीं सुनता था, अधिकारी न्याय नहीं करता था, इसके नाते बीजेपी हारी और कोई कारण नहीं हारने का।
गुरुजी, आपने एक जो बात कहा है, मैं भी उस बात से इत्तेफाक रखता हूँ कि आप जनता के बीच जाते हैं, जनता की समस्या सुनते हैं। और अभी जब बाहर मैं भी कुछ दुकानदारों से जब बात कर रहा था तो आपने जिस पॉइंट का जिक्र किया है उन्होंने भी वही पॉइंट उठाया कि प्रशासन को लेकर बहुत ज़्यादा प्रशासन सख्ती यहाँ पे कर रहा है, जिससे वो नाराज़ है स्थानीय लोग यहाँ पे।
तो प्रशासन शुद्ध रूप से सुनना ही सुनना नहीं है और जनप्रतिनिधि भी उस पर कभी, जैसे कि हम पीड़ित हैं, हम जनप्रतिनिधि से बात किए तो उन्होंने कहा कि अरे यार अधिकारी सुनबा ना करत तो का करी। अरे अधिकारी नहीं सुनता तो आप मेरे बीच में आइए, बैठिए, हमको लेकर चलिए, अधिकारी के बीच में बैठिए कि ये स्थिति है, इसका कोई बीच का रास्ता निकालो। भाई पांच साल में एक ही बार मौका मिलता है जनता को, पांच साल में एक ही बार मिलता है ना, औकात दिखा दिया, यही तो औकात दिखाने का वक्त है। तो इसके नाते ये स्थिति उत्पन्न हुई। लेकिन मैं आभार व्यक्त करता हूं अयोध्या की जनता का। अयोध्या की जनता Modi जी के साथ थी और यहाँ सर चुनाव जिताकर भेजा है। और जो विधानसभा है उस विधानसभा से हारे हैं, उसके बीच में सिर्फ एक ही कारण था कि कालनेमी लोग संविधान को हवाला देकर, लालच देकर कि खटाखट खटाखट हर अकाउंट में दस हजार रुपये आएंगे। आप देखिए कि कांग्रेस के दफ्तर में लोग खटाखट खटाखट जाकर जाम लगाए हैं, फार्म लेकर पहुंचे हुए हैं कि धकाधक धकाधक हमको आठ हजार रुपया दो क्योंकि तुम चुनाव जीत गए हो। अभी बेचारों को ये भी नहीं पता है कि ये सौ सीट भी नहीं पार कर पाए। किसी गधे को बाघ की खाल पहना दोगे तो वो बाघ नहीं कहलाएगा, गधा गधा ही रहेगा।
कहीं कहीं गुरुजी बातें अभी लोग बता भी रहे हैं यहाँ पे कि बातें हुआ, उन्हें बहकाया गया कि एक लाख रुपए कांग्रेस और Samajwadi Party जीतने पे उन्हें देगी, तो क्या पैसों के बहकावे में अयोध्या का वोटर बहक गया है?
हाँ, पैसे के बहकावे में, लालच में अयोध्या के जो वोटर थे वो उधर मूव किया, लेकिन जो बीजेपी के वोटर थे बीजेपी के साथ ही थे, जिसका परिणाम स्वरूप है कि हार जो हुई सम्मानजनक हार हुई, नहीं तो अपमान अपमानजनक हार होता।
हाँ, अंतर काफी।
जो स्थिति आपने कार्यकर्ता का बनाकर रखा है, जो स्थिति यहाँ के डीएम, एसएसपी, कप्तान, यहाँ के आला अधिकारी, कानूनगो, तहसीलदार, लेखपाल, मैं पूछना चाहता हूँ, कानूनगो सुनता नहीं, तहसीलदार सुनता नहीं, लेखपाल सुनता नहीं, एडीएम सुनता नहीं, एसडीएम सुनता नहीं, डीएम कान में तेल डाल के सोया रहता है, शुद्ध रूप से यहाँ का बौद्धिस्ट है, सनातन से प्यारे नहीं है, कप्तान को सुनने नहीं है, पुलिस मारकर डंडा से तोड़ देती है, कोई बात करो तो, तो जनता मार खाने के लिए थोड़े ना है, जनता खाली झेलने के लिए थोड़े ना है, जनता को पांच साल में मौका मिलता है, जनता जवाब देती है। इसके नाते लोकतांत्रिक व्यवस्था है, प्रजातंत्र में जनता के बीच में आपको बने रहना पड़ेगा और जनता की चिंता और चिंतन करना पड़ेगा, तब आप राजा बने रहोगे।
ऐसे राजा आप नहीं रह सकते।
जी, ऐसे आप राजा नहीं रह सकते। लेकिन गुरुजी, आपका एक ट्वीट बहुत वायरल हो रहा है कि अच्छा हुआ प्रभु श्री राम जी ने वानरों की सेना लेकर लंका पे चढ़ाई किया, अयोध्यावासी को नहीं ले गए। तो इस ट्वीट के संदर्भ में आप क्या कहना चाहेंगे?
उसका उसका सिर्फ़ एक ही रीजन है, मेरा ट्वीट करने का मतलब ये था कि उन लोगों को ट्वीट किया था जो राम को काल्पनिक कहने वाले, निहत्थे राम भक्तों की सीना गोली छलनी करने वाले, जिन्होंने कहा था कि हाँ मंदिर वहाँ नहीं बन रहा है, मंदिर कहीं और बन रहा है, सपा की सरकार आएगी, कांग्रेस की सरकार आएगी तो हम मंदिर वहीं बनाएँगे। जिन्होंने कहा था राम मंदिर बेकार है, उनको जिन्होंने वोट दिया वो शुद्ध रूप से बाबर के वंशज हैं, औरंगज़ेब के वंशज हैं, वो मुल्ले के वंशज हैं। इसके नाते मैंने ट्वीट किया कि कहीं भगवान राम के समय में ये लोग होते और कहीं भगवान राम इनको लेकर गए होते लंका, तो ये लोग सोने की चक्कर में, जैसे एक लाख के चक्कर में सपा को वोट कर दिया, जैसे खटाखट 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 दस हज़ार के चक्कर में सपा को वोट कर दिया, ऐसे सोना लेने के चक्कर में ये लोग भगवान राम को भी भुला देते, रावण के पक्ष में खड़े हो जाते। इसके नाते मैंने ट्वीट किया।
गुरुजी, यूपी के ही रामपुर में का एक गांव है जहां तकरीबन 2300 मत पड़े हैं इस बार, और प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ वहां 500 मुसलमानों को मिला है, लेकिन वोट जीरो वहां से आया है।
मैं पुनः कहना चाहता हूं, बीजेपी को अपने अंदर सुधार लाना पड़ेगा। मैं एक घटना बताता हूं। गोरखपुर परिसर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज ने लमसम सैकड़ों दुकानों, दुकानदारों, मुस्लिम दुकानदारों को दुकान दिया हुआ है, और जब वहां वोटिंग होती है तो वोट मिलता है एक। जहां 1300 मुसलमानों का वोट है वहां वोट मिलता है तीन, जहां 2600 मुसलमानों का वोट है वोट मिलता है सात। जबकि उसके दो दिन पहले मैं वहां मौके पे मौजूद था, मुसलमान 5000 मिलने आते हैं और वोट मिलता है 5000 में से टोटल 27 वोट। तो जी, टोटल 27 वोट वहां पर मिला है।
सत्ताईस वोट।
मैंने वहां का रिकॉर्ड निकाला था पिछले चुनाव में वहां का। तो इसके नाते मुसलमानों को बीजेपी स्वर्ण भस्म खिला देगा, बीजेपी मुसलमानों को सर्वस्व कुछ न्यौछावर कर देगा। एक वोट बीजेपी को मूल्य नहीं करते हैं। बीजेपी को अपने अंदर सुधार लाना चाहिए और मुसलमानों को रेवड़ी बांटना बंद कर दो। जो सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास की बात करते हो, आप हिंदुओं का साथ, हिंदुओं का विकास, हिंदुओं का प्रयास और हिंदुओं के साथ लेके काम करोगे तभी हिंदुस्तान पे राज कर पाओगे। नहीं तो रोहिंग्या बांग्लादेशी घुसपैठी बहुत आगे हैं और विपक्षी उसको अपना माई बाप समझता है। और आप देखिए, सबसे ज्यादा लाभ बीजेपी के शासन सत्ता में मुसलमानों ने लिया। दंगा मुक्त उत्तर प्रदेश, दंगा होता था, नुकसान बहुत ज्यादा मुसलमानों का होता था।
आप देखिए सबसे ज़्यादा बैंकों से लाभ मुसलमान ले रहे हैं, सबसे ज़्यादा अनाज मुसलमान खा रहे हैं, सबसे ज़्यादा आप देखिए कि छह अगर स्वास्थ्य लाभ लेना हो तो जिसके सात आठ लोग हैं उन्हीं को लाभ मिल रहा है, पाँच लाख। खटाखट खटाखट वो लोग लाभ ले रहे हैं, जो तीन व्यक्ति है, दो व्यक्ति वो लाभ नहीं ले रहा तो सारा लाभ मुसलमान ले रहा है, मुसलमान एक वोट नहीं ले रहा है। तो सरकार को भेदभाव करना पड़ेगा। अभी तक Modi सरकार भेदभाव नहीं करती थी, अब Modi सरकार को अपना आदमी का चुनाव करके सरकारी योजना का लाभ देना पड़ेगा, नहीं तो लाभ लेंगे वो, मजा लेंगे वो और सजा काटेगी बीजेपी की कार्यकर्ता।
गुरुजी, जब देश में तीन चरणों का चुनाव समाप्त हो चुका था, तब पश्चिमी यूपी से एक खबर आती है, जहाँ एक होटल में बहुत सारे मुसलमान महिलाएँ थी, पुरुष भी थे, बैठे हुए थे और ऑफ कैमरा वहाँ जब बातें होती है वोट को लेकर तो वो कहते हैं कि ठीक है, वो मानते हैं कि बीजेपी ने वाकई काम किया है, यूपी में विकास किया है, सब कुछ बेहतर हुआ है पहले से, लेकिन जब पूछा गया क्या तो आप इस बार वोट बीजेपी को देंगे, तो वो मुस्लिम महिलाएँ कहती है माफ़ कीजिएगा साहब, बीजेपी को वोट देना हमारे ईमान में नहीं।
तो सोच लीजिए मुसलमान हिंदुस्तान का कितना कट्टर है कि Modi जी ने सर्वस्व कुछ दे दिया, इतना दिया, इतना दिया, इतना दिया कि वह बांग्लादेश में बैठे, पाकिस्तान में बैठे, अफगानिस्तान में बैठे, सीरिया में बैठे, ईरान में बैठे, इराक में बैठे, तलाक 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 बोल दिया तो मुस्लिम बहनें के साथ जाती होती थी और उनको मामा के साथ, ताऊ के साथ, काका के साथ, चाचा के साथ, चाचू के साथ, भाई के साथ हलाला कराना पड़ता था, तब जाकर वो शुद्ध होते थे। इतना तो ही नहीं झेलने के बावजूद भी उन्होंने एक कानून दिया जिसका परिणाम स्वरूप है कि मुस्लिम महिलाओं को न्याय मिला, फिर भी मुस्लिम महिलाएँ बीजेपी को वोट नहीं किया। इतने कट्टर होते हैं। तो मुसलमानों से आप अपेक्षा नहीं कर सकते हैं। मैं निवेदन करूँगा देश के यशस्वी प्रधानमंत्री Modi जी से, तीसरे कार्यकाल को आपको बधाई, लेकिन आपको अपने अंदर सुधार करना पड़ेगा। बनारस जैसे सीट से आपको आठ राउंड चुनाव इसीलिए हारना पड़ता है क्योंकि आप मुसलमानों की इतना चिंता और चिंतन करते हैं, जो हिंदू आपके साथ तन मन धन गन से आपके साथ लड़ता है, झगड़ता है, मरता है, उसका कानून को नहीं सुनता, तहसीलदार नहीं सुनता, लेखपाल नहीं सुनता, एसडीएम नहीं सुनता, ना पुलिस चौकी सुनती, ना थाना सुनता। अगर हम जाकर झगड़ते हैं, लड़ते हैं, तो अगला व्यक्ति कहता है जाओ योगी जी से फोन करा दो। तो यह जब जलालत हम झेलते हैं तब भी आपको इतना प्रचंड बहुमत से 240 सीट देकर और गठबंधन को दो सौ बानवे सीट देकर आपको प्रधानमंत्री बना रहे हैं। इसके नाते आपको संगठनित तौर से, संगठन के तरफ से आपको एक मीटिंग करनी पड़ेगी, बैठक करना पड़ेगा। जितने आला अधिकारी हैं उनको साइडलाइन करिए और अपने जिलाध्यक्ष को साइडलाइन करिए और कार्यकर्ता का चिंता और चिंतन करिए।
गुरुजी, एक आखिरी सवाल हमारा है, चर्चाएं हो रही है यूपी में जो भाजपा 36 सीटों पे एनडीए पूरा गठबंधन सिमट गया, क्या इसमें किसी अपने का भी हाथ था? कोई अपना ऐसा है जिसने दगा दिया है इस चुनाव में?
सारे कार्यकर्ता ने दगा दिया, सारे कार्यकर्ता नहीं निकले। जब कार्यकर्ता का आप चिंता चिंतन ही नहीं करोगे, कार्यकर्ता के बारे में मनन ही नहीं करोगे, तो कार्यकर्ता सिर्फ डंडा खाने के लिए नहीं है, कार्यकर्ता सिर्फ झंडा ढोने के लिए नहीं है, कार्यकर्ता पुलिस की जलालत सहने के लिए नहीं है, कार्यकर्ता सिर्फ बेइज्जत होने के लिए नहीं है। आप सुनते नहीं, आपके जनप्रतिनिधि सुनते नहीं, तो क्या करेगा? वोट दिलाता कार्यकर्ता, लड़ता है कार्यकर्ता, संघर्ष करता है कार्यकर्ता, बूथ पे लड़ता झगड़ता मार खाता है कार्यकर्ता, जनता को मोटिवेट करता है कार्यकर्ता, वोट दिलाता है कार्यकर्ता। कार्यकर्ता का सुनना नहीं तो कार्यकर्ता क्या करेगा? कार्यकर्ता अपने घर में बैठ गया, जिसका परिणाम स्वरूप है कि ऐसा रिजल्ट आया है। बाकी हिंदुस्तान की जनता Modi जी के साथ है और कार्यकर्ता भी Modi जी का चुनाव किया।
गुरुजी, खबर ये भी थी कि कुछ सीटों पे जो है आ, लोग चाहते थे उम्मीदवार बदले जाए, लेकिन इसके बावजूद उम्मीदवार नहीं बदले गए, क्या ये भी एक इफेक्ट रहा है?
जहां जहां चुनाव हारे हैं सभी जगह हम लोगों ने लिख कर दिया था उम्मीदवार बदलो, उम्मीदवार आपने नहीं बदला इसलिए आप चुनाव हार गए।
तो उम्मीदवार किसने नहीं बदला, कहाँ से, राज्य से या केंद्र से?
बीजेपी ने नहीं बदला, चाहे राज्य का हो चाहे केंद्र का हो, ये मैं, मैं मैं तो जानने जाता नहीं। राज्य टिकट देता है, केंद्र टिकट देता है, ये हम लोग को जानकारी नहीं है। शुद्ध रूप से ये बीजेपी का फेलियर था कि आपने कार्यकर्ता के ऊपर ध्यान नहीं दिया, नंबर एक। नंबर दो, आपने जनप्रतिनिधि को बदला नहीं। Modi जी के साथ जनता ही, Modi जी के और योगी जी के साथ कंधा से कंधा मिलाकर जनता थी, जिसका परिणाम स्वरूप है कि 240 सीट आप पाए हो और गठबंधन दो सौ बानवे सीट पाई है। आप प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बना रहे हो, इसीलिए क्योंकि Modi और योगी जी के ऊपर विश्वास करके जनता ने आपका चुनाव किया। बाकी जगह जो आप चुनाव हारे हो इसलिए हारे हो क्योंकि जनता का अधिकारी सुनता नहीं है और जनप्रतिनिधि काम करता नहीं है, इसके नाते आप चुनाव हारे हो।
तो आपने सुना किस तरीके से गुरुजी ने यहाँ पे साफ-साफ बता दिया है कि Modi सरकार को जो है अब सबका साथ सबका विकास जो मंत्र लेकर चल रही थी, उससे इतर अब जो है अब खासकर हिंदू वर्ग पे ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है। साथ ही गुरुजी ने तीसरे कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री जी को बधाई भी दिया है। तो O News हिंदी के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद।